सत्गुर नानक पर गटे आ मिटि तुंद जग चानन होआ वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू सत्गुर नानक पर गटे आ मिटे तुंद जग जानन हुआ जोकर सूरज निकले या थारे छपे अंधेर पलोवा सत गुर्नानक परगटे या सिंग बुके मिरगावली पन्नी जाए ना तीर तरोवा जित्थे बाबां पेर तरै पूजा सड़ता पन सोवा मिटे थुंद जग जानन हुआ सत गुर्नानक परगटे या वाही गुर्ची का खाल्सा वाही गुर्ची की फते मेरे वलो याने की नपती तालीबाल वलो ते पूरी संगट टीवी दी टीम वलो आप सब नू गुर्नानक देव जी ते परकाश दे हाडे दियां बहत बहत मुभारकांची क्या देने की केवल ते केवल वाही गुर्ची दा नाम ही चपना चाहीं दे जीवन दे वेच एक सच्चे दे पूरन गुर्ची लोड हुंदी है जिससे नाल जीवन दा सच्चा रस्ता मिल जान दे वाही गुरू हर जगा ते व्यापत है अते किसे विशेश स्थान जामूर्थी दे विच नहीं हुंदा होता हर तरफ हुंदा है एक ज्यान जीनों हो जावे और फिर दूविता जो निकल के सच्चे रस्ते यानि की परमात्मिक रस्ते ते शुब काम कारते हुए राम नाम जहास ते स्वार होके पब सागर नो पार कर जानता है ते ए आत्मा जिस वाईगरू देनाल भी छोड़ी हुंदी है उसे देवेच वापस बलीन हो जानती है एश्वर के वल एक है ओ अजुनी है ओ कदे भी जनम नहीं लेंता उस्ता परकाश्ता अपने आपतों ही होया है उ उस दा किसे वलों भी वैर जा दुश्मनी नहीं है ओ एक अजी ही मूरत है जिस दा कोई काल नहीं है अजी है गुणा देनाल पर पूर वाईगरू के वल गुरू दी किर्पा देनाल ही मिल दा है जो तो सारी दुनिया देवेच अग्यान दाहा नेरा छागया इंसान आत्मक ग्यान दे परमात्मिक ग्यान वलो दूर होके अग्यान दे डूंगी खाई देवेच डिग क्या देवेच वाईगरू नू पलके होरा दे पूजा देवेच व्यस्त हो गया ता इश्वर ने इस दार्थी ते शिरी गुरू नानक देव जी नू पेचिया आओ फिर चात मार तेया गुरू जी दे जीपनते वाही गुरू जी का खालू सा वाही गुरू जी की फते सत्यू नानक परगटिया मिटी तंद जाग चानन होगा दे महावाकौन सार। जागत गुरू बाबा महान इनकलाबी क्रंति कारी महापुर्श। पुर्श तान गुरु नानक दे महराज जी दा अवतार पुर्ब ब्यंत संकता बलॉं बड़ी शर्दा ते पावना सहत मनाया जा रहाई गुरु नानक दे महराज जी जिस विले जगत वेचे परगट हुए ते पाई गुर्दाह जी दे 합नंसार ते गुरु सह बाना दे से बाऊ तके शायी ते लोकां दे उते बड़ा जुलम और शाय सी और तार में कलोक भी बढ़ी आदलीया का रहा है सान। राजयाने मी बड़ी लोट में चाही होई सी पाई गुरुदास जी केंदे ने के गुरु नानक दे महराज जी दा परकाश होया गुरु नानक बबाजी परकट होए जग्ट दे विचो मनों के सारी तोंद जड़ी सी वो उड़ गई मिट गई अंदेरा भी शुप गया तारे ते सारे पास से परकाश ही परकाश हो गया गुरु नानक दे महराज जी ने जग्ट दे वेचे के नमा फलसफा नमा तर्म नमे सिदात नमे असूल नमी मर्यादा ए सद्गरु जीने सानू बक्षिश कीती उनाने सानू जियोंदा टंग दस्या के कारपरवार दे विच रिं दिया होया केमे असी ओसा काल पुर्ख वेग्रु नू प्राप्त कर सकदेया उना दे बचन सन के नानक सद्गरु पेटेया पूरी होवे जुगत हसंदेया खिलंदेया पैनंदेया खाबंदेया विचे होवे मुकत इना विचारानू परचारन वास्ते सिखी दा तर्मदा परचार करन वास्ते गुरु नानक दे महराज जीने लम्या लम्या चार उदासिया कीतिया चारे दिशामा दे वेचो सारे थामा ते आब चलके गए ते पुले पढ़के लोकानू साच दे मार गुते चलाया उना रू तर्मदी किर्थ करन वास्ते नाम जपन वास्ते वंड ग्रिष्ट वेच रही दिया होया अकाल पुरुख दी प्राप्ती दारस्ता दस्या ऐसे दीन दे आल सत्गुरु जगत गुरु बाबा गुरु नार्क से महराज जीदा अवतार पुरुब आसी हर साल दी तरह सिरी दरबार से तरंतारन विखे बड़ी शर्दाते पावना से मनों दे हां इस वार वी गुरु नार्क से जीदा बड़े पद्र देवते गुरु पर बजिडायों मनाया जा रहा है दिवान साजदे ने नगर कीरतन निकल देने और पंथ दे परसिद कथा वाज को रागी टाडी इनस मागमा दे वेच हाज्रियां पर देने बेयांत संग करता आके गुरु जास सर्वन करके ते ओ नत मस्तको के अपना जीमन सफल कर दिया ने निहाल दिया ने मैं गुरु नार्क दे महराज जी दे अवतार पुरु दिया संसार दे वेच वासदे हुए सारे ही लुकानू लख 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 कवदाई दिन्दा हां और आस करदा हां के असी सारे गुरु नार्क से महराज जी दे वो पुदेशा मताब के चलिए और आपने जीमन नों सफल बनाईए ये निया बेंतिया प्रवान करनिया वाही गुरु जी का खालसा वाही गुरु जी की फतिः शिरी गुरु नार्क देची सिखांदे पहले गुरु जिनादा जनम, परकाश, पहली बेशाख, शुकल पक, पूरन माशी, दिन सौमवार, समध 1526, वेकर्त मिसं 1499 अत्धी रात सत्वे पैर दे विच कार, शिरी कल्यान चंग, पिता, मैता कालूर, शत्रिय दे कार विच, माता तित्ता दी कुखों होया उस नगर दा नाम उस समय राय कोई दी कलवन्डी सी, ते उस दे बाद शिरी कुरु नानक देवची दे जनम होन वलो ननकाना सहिब पैगया शिरी कुरु नानक देवची माहरास दे जनम होन दे सारे नगर दे विच, खुशी दे बाजे वजाएके अकाश वलो देवतावाने फुलनादी परखा की दी एनादी उप जाती बेदी से आप जी दी बड़ी पैंदा जनम सन 1444 श्वीदे पिछोया से उस्पा नाम नानकी से जो बाद दे विच बेदे नानकी दे नाम वलो जानी जादी से शिरी गुरु नानक देव जी अपने साथी बच्चयानों सत करतार सत करतार दा नाम जपांदे रेंदे सर नानक दे प्रसुती कार्च दे विच दाई दौलता ने सहाईता की दी दाई दोलता दे कथन दे अनुसार नन्ना बच्चा ने रोण दे स्तान दे हास्ते होए मनुक समास दे विच परवेश केता पिता कलियान चांत जी ने आपने पांधा पंडेत हर द्याल जी वलो पुत दी जनम पत्तरवी बनवाई ता उन्ना ने पविखबानी गीती कि ए बालक ग्रय नचत्रा दे अनुसार कोई सुन्दरी जोती याने कि दिव्य जोती वाला पुर्खोवेगा कोज दिन भलांग दे गए शुब लगन फे के पंडेत जी ने बालक नू नानक दा नाम दे दिता गालकारले ने गुरु जी दे पड़ाई दी जोदो नानक ची साथ साल दे हुए ता पिता कालू जी ने ओना दी सिख्यादा परबंद पंडित गुपाल दास दी पाठ्षाला दे वेच कार देता नानक ची अपने से पाठ्षियां दे नाल नित देवनागरी दी वरण माला सिखन लगे आपजी एक वार दे वेच उर सारा कुछ कंट सतका लेंदे सन दूचे बच्याणू एक एक अखर सिखन दे वेच कई कई दे लंग जाँदे सन एक करम चलदा ही रेया जीस दे नाल पंडित जी नानक देव जीती प्रतिबातों पहत ही जादा परबाबित होई एक दिन नानक ची ने अधियापक कोपाल दास्ची वलों प्रशन गीता तुसी जो मैंनू अखर सिखांदेओ ओना दा मतलब भी सिखाओ एस उनके पंडेची बड़े हरान हुगे ती सोचन लगे कि मेरे तो अजीखा प्रशन आज ताक किसे वी विद्यार्थी ने नहीं गीता पंडेची ने गिहा नानक एता अखर मातर ने जो कि दूचे अखरावलो योकार किसे वाग दे उत्पति कार देने शिरी गुरु नानक देवची ने पाच शाला वीच तिन साल दे अंदर ही आपने प्रारंबिक सिख्या खतम कार ले शिरी गुरु नानक देवची दी अक्के दी सिख्या पंडत ब्रज लाल जी दे एथे शुरू हो गई ते नानक ची संस्क्रित दी पड़ाई करन लगे दो साल दी काटम्याद देवेची गुरु नानक ची ने सारे प्रकार दे ग्रंथां दे पड़ाई भी कीती ते शाष्टरात वी सिख्या पंडित ब्रज लाल जी नो नानक ची दी प्रतिवा वलों कोई हैरानी नही होई क्योंकि उन्ना ने पंडित को पाल दास ते पंडित हर द्याल ची कोनो नानक ची दे विशे देवेच बहुत कुछ सुन रख्या से ओ अन्त बहुत ही जादा खुश सन किये मुंदा उन्ना दा नाम एक दिन रोशन करेगा ऐसे परकार नित नानक ची मवेश्या नू लेके चार्यां दी दलाश देवेच बना दे पल्पी कुमन लखे ओ थे नानक ची दा मन बहुत ही जादा रमता से ओ एकांत देवीच रहायश देशांत महाल देवीच प्रभू चर्ना देवीच मन इकागर कर चिंतन देवीच हो जादी सन नानक ची हमेशा करम गांडा दे अडंबरां दे कटाक कश कर दे आत्मा वीच प्रभू नु खोजनु क्यां दे कदे कदार विचारां दे आदान प्रदान वीच थिखा विबाद भी पैदा हो जांदा नानक ची हमेशा क्यांदे केवल इक प्रभु पारब्रम राब है ए देवी देवता सब उस प्रभु दी रचना मातर है साननो इना दी पूझा नहीं करने चाहिंदी सिद्धे प्रद्भु नो अराधना चाहिंद है और ही सरवशक्ति माने होन आपा गल करांगे गुरु नानक तेव ची दे व्यादी होन नानक ची दी चड़ी उमर है ओ अठारा साल भी हो गई है होन पेता मैता कालू जी ने वेख्या की मुंडा नानक कुछ काम ताम देविच लागया ता उना ने मोल चांची मू संदेश पेज के व्यादी तारीक निश्चित करवा दी ती ते बराध लेके बटाला नगर चले गए बराध देविच सारे वर्ग दे लोक समलने थोये जदो बराध बटाली नगर पहुंची ता उते शान दार स्वागत होया ता गुरु नानक देवजी दाव्या सन 1487 देविच होया होना पा गाल करांगे कीकदन देव्यती वेदना विरादी क्यांदेने की समा बती धून लाग प्या होन गुरु नानक देवजी दी दोस्ती एक मरासी जवान पाई मर्दाना दिनाल होई जो कि उन्हा दे व्यादे विच संगीत दी नुमाईश कार्या सी ए जवान नानक ची वलुन लाग बग 9 साल बटा सी मर्दाना एक तंत्री वात्य रबाब नु बजान दे शाष्ट्रे संगीत दे विच पूरी तरा निपन सी और नित प्रातकाल नानक ची दे कोल मजूद हो जान दा नानक ची कीतन कार्दे पाई मर्दाना संगीत दे बंदिश विच उसनो अलाप कर्दा कीर्टन दी मदुर्ता सापनो मंतर लीन कार्दे ते सारे हर जस दा अनंध विलन्दे जिस दे नाल सारे लोग मां दी इकागत्ता दा अन्पब भी कार्थे ए अन्पब बनाई रखंदे ले सारे ललाइत रेंदे ते चौन दे की स्वेर दा समा कदे वी खतम ना होवे वदन लखी। पजन बंदगी दे वेचलों दे सन। हौली हौली नानक चीदी दुकान बांद चीही होके रह गए। उन नानक चीदी उमर लगबग 20 साल दी सी। जवान पुत नू कुछ गैंदे नई बांदा। आंद पिता जी कबराय हुई रहन लगए कि मेरा एकलोता पुतर किसे काम दे वीचे रूची नी लेंदा। बस वेराकी जीहा बने रहन दै। एसा वेक के माता त्रेत्ता जीवी नानक नू दुनियादारी दियांगलां समझान बजान दे वीच लगी रहन दी। पिता कालू जीवी चिंतन दे वेचान द्रहन दी। वो सोच थे कि जेकर नानक नू साधू संता ते इस कीर्थन मडलियाँ वलो हट्या लिया जावे ता नानक फेर आपने वपार दे वेच त्यान चरूर दवेगा। एस दे नाल फेर दुकांदारी चालपवेगी। एस दे लही उनाने नानक जीते कड़े परपंद के लगा दिते। वो वना दे वेच नहीं जावेगा। गौन वाले मिरासियां वो लो कोई नाता नहीं रखेगा। प्रतिबंदे कारण नानक जीती दी दिन चर्या खतम जी होगी। उनादे इस एकांद रिहाइश दशा दी पूरी तलवंडी दे वेच चर्चा होन लाग पई। नानक जी ना कुझ खांदे ना किसे वलनाल गाल कारते बस बेस तरा फड़ी रखते। जी में जी में ए समाचार आंड गुआन दे विच फैलन लगा लोक नानक जी नू वेखंदे ले ओन लगे। पर नानक जी किसे वलनों वी गलने खलंकारते। केवल शान, अडोल, ध्रशा दे विच पाई रहाँ दे। एक व्याद नू बलाया गया, पर उसने किहा कि ये बिलकुल तंद्रूस्त है, पर इसने शरीर दे एक की हालत बना रखी है, वास्तव दे विच गल की है। तद नानक जी ने कोज शब्द उचारन कारते होई अपने दिल दी काल क्या दिती। उनाने किहा, व्याद बुलाया व्याद की पकर टंडोले बां, पोला व्याद ने जाने हैं कारकलेचे मां, व्याद्या व्याद सुव्याद तूं, पैला रोग बच्छान, ऐसा दारू लोड ले जित बंजे हुगा कान। अर्थ, व्याद ने मेरा बाचु फड़ के नाड़ी प्रिख्या कीती हैं, पर व्याद नहीं जानदा कि रोग कीती हैं। मैंनो कोई शरीरिक दुख नहीं, मैंनो ता हिरते दी पीडा स्ता रही हैं। क्योंकि मैंनो हर कीरतन वल्लो थोड़ दीता गया, मैंनो हर जस्ती प्यास हैं जो त्रप नहीं हुँदी। मैं ता तेनो काबल व्याद तद मनना खा, जदो तो पहला असली रोग नो स्यान के कोई अजी ही और शीती खोज जीस्ते नाल मेरे सरीरिक दे मानसिक सारे परकार दे जड़े रोग ने ओ खतम हो जान। तद व्याद ने पिता कालुची नो संबोधन होके केहा, कालुची तो अड़े मुंडे नो शरीरिक रोगता कोई नहीं है, मैं इस्ता की अपचार करां, इसनो ता मानसिक रोग है, जिस्ता एक अपचार है कि इसनो खुश रखो, जे खोजा चौन दे हो, ओह जा करन दो, न आप गुरुणानक तेवजी नो वेखन देले आई, जो तो अना नो एक याद होया, कि व्याद में केवल परसंचित रखन दाही सुझा दिता है, क्योंकि उना नो कोई शरीरिक रोग वेखाई नहीं दिता, तो कालुची ते बहुत ही जादा नरास होगे, कि तो आप ही इन प्रस्तितियां देले उत्तरदाई है, तेनु ता पैसा चाहिंदे, बुंडे दी खुशी तेनु नहीं चाहिंदे, मैं पहला भी तेनु कई बार समझाया सी, तेनु जिनना पैसा चाहिंदे, मेरे तु लेला, पर नानक दे, किसे भी कारज दे विच तु अर्चन नी पॉन पर तु मेरी सोणदा किती हैं? बस उसे दुंगे पानी दे बेच आप अलोप हो गए, दास ने कुछ देर उडीक कीती, जदो तु उसे बाहर ने निकले, ता दास ने जैराम नूँ खबर दीती, कि गुरूची डूब गे ने, ता फेर किसी सारा शहर उथे पहुंच किया, ते बटे टूबों अध्वारा तलाश होन लगी, आखिर कार निराश होके सब लोग वापिस आगे, जैराम जोर जोरना रोन लगा, कुटने लोग कई परकारतियां गल्ना भी बढ़ान लगे, कि पाई एतमों दिखाने विच काटा पै गया सी, जिस दिनाल शरम दे मारे आतम खत्याई कर लिया, पर भी ब बेबे नानकी दातिल अडोल सी, क्यों? क्योंकि बापे नानक दी पैन्चों सी, ओ अपने पती जैराम नो बुली, स्वामी चिंता ना करो, मेरा प्रा कदे डुब बी ने सकता, ओ था संसार सागर विच्चों करूडा जीवा नू तारन बाले, ओ कित्थे डुब सकते, पर बेबे नानकी ने कहा, हे पती देव, तुसी तेन दिन तक मेरे प्राधी उडीकता करो, जो तीसरे दिन समयर में आया, ता समझना मेरा प्रा दुब गया। कि गुरु नानक देवची सोने देवस्तर पाये हुए, नगर्दी तरफ चले आरेने, बस फे किसी, चारे तरफ जयजयकार होन लगी दे नगर्दी विच, खुशी देवाची वजन लखे, जराम ने गरीबानू खुले दिल दे नाल पुन कीता। श्विच गया से, और निरंकार ता सच खन देश की में है। विपिनानकी ने सवाल कीता, तक गुरु जी ने कहा, सच खन पसे निरंकार, करकर वीखे, नदर ने हार। इसदे बाद गुरुची ने विस्माद पाविच आके निरंकार ते दर्दी वटे आई, जबची साहब दे वेच, सोधर शब्द द्वारा वन्नन कीती। अतेरे रास साहब दे बाणी वेच, सोधर दे शब्द पढ़के, जिस्ते गुरुची ने निरंकार दे दर्दी शोबानों हैरानी टंग वल्नों उचारन वी कीता। आपची तेन दिन तक साच खांड दे वेच निरंकार दे कोल रहे, जगद दे कल्यान दे लेई, ए मूल मंतर लेखे आई, एक ओमकार, सतनाव, कर्ता पुरिक, निर्पो, निर्वै, अकाल मुरर, अजुनी सैबांग, घुर परसाथ, एक ओमकार, अकाल पुरुक केवल एक ह उस वर्गा हूर कोई नही है, वहर जगा एक रसव्यापक है, सब्ध नाम, उस दा नाम स्थाई अस्तित वाले हमेशा ही अटले, कर्ता, वह सब कुछ बनान वाले, भुर्ख वो सब कुछ बनाके औस विच एक रसव्यापक है, निर्पो, उसनों किसे दावी डार नही है, उसते किसेवलों भी कोई दुश्मणी नहीं है अकाल मुरत ओकाल रहत है उसते कोई मुरत नहीं है ओ समेदे परबाब वलों आजाद है अजुनी ओ यूनियादे वेच नहीं ओंदा ओ नाही जनम लेंदा है ते नाही कदे मरत है सैभौ उसनों किसे ने नी बनाया, उसता परकाश अपने आपतों है गुर परसा, अजीहा अकाल पुर्ख वाहे गुरू, गुरू दी किर्पा द्वारा ही मिल दैं आपां गल बात कीती गुरुनानक देवजी देव जीपन बारे उनादे बच्पन बारे, उनादे व्याब बारे, उनादे या सिख्यामा बारे होन अपा करांगे थोड़ा जा विश्राम विश्राम तो उस पार अपा गल करांगे गुरुनानक देवजी ने किवे किवे चारे दिशामां दी यात्रा कीती केडे केडे लोकानु कीमे कीमे सिद्धेरा पाया